Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, बेस्ट क्वेश्चनों का सीरीज डेली की तरह मैं लेके आ गई हूँ। आप भी अपना प्रैक्टिस कीजिए जो अभी तक आपने पढ़ा है। आज का टॉपिक है नेतृत्व यानी leadership, जो sports sociology खेल मनोविज्ञान के अंतर्गत आता है। इस टॉपिक से एक दो क्वेश्चन अवश्य पूछे जाते हैं जो आपको ज़्यादातर यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिलता है। तो दोस्तों, यदि आप physical education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी प्रकार की वीडियो है, theory session, M C Q question practice, chapter wise M C Q and one liner questions, best question का प्रैक्टिस, सभी चीज़ें अवेलेबल हैं। चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, चेकआउट कीजिए और अपना प्रिपरेशन अच्छे से कीजिए। एंड दोस्तों, जैसा कि आपने बिहार या स्टेट का फॉर्म अप्लाई किया होगा, जल्द ही एग्जाम होगा और एम पी का भी अभी नोटिफिकेशन तो नहीं आया है, बट प्रिपरेशन करके अपना पूरा तैयार रखिए कि जब भी एग्जाम हो अवश्य उसमें आपको सफलता मिले। यूपीटीजीटी अवश्य होगा, नवंबर दिसंबर तक अवश्य हो जाएगा। तो और जो भी अदर एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पर डेली बेसिस से बने रहिए, आपको अवश्य सफलता मिलेगी। सभी टॉपिक यहाँ पे फ्री में पढ़ाए जाते हैं और फ्री में ऐसा कोई नहीं करता। चलते हैं समय नष्ट न करते हुए क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, किस प्रकार के प्रशासन को पितृसत्तावादी के रूप में भी जाना जाता है? तो किस प्रकार के प्रशासन को पितृसत्तावादी के रूप में भी जाना जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है, ऑटोक्रेटिक को। ऑटोक्रेटिक क्या है कि निरंकुश नेतृत्व एक ऐसा प्रबंधन शैली है जिसमें एक व्यक्ति सभी निर्णयों को नियंत्रित करता है और समूह के अन्य सदस्यों से बहुत कम कम इनपुट लेता है। निरंकुश नेता अपने स्वयं के विश्वासों के आधार पर चुनाव या निर्णय करता है और अपने सुझाव या सलाह के लिए दूसरों को शामिल नहीं करता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि वह नेता जो समूह पर हावी होने एवं हुक्म देने का लक्ष्य नहीं रखते बल्कि लोगों को खुद पर विश्वास रखने का कारण बनते हैं, इसको किस प्रकार का नेता कहा जाता है? तो दोस्तों, इसको कहा जाता है प्रेरक नेता। क्या कहा जाता है? प्रेरक नेता, यानी कि वह नेता जो समूह पर हावी होने, हुक्म देने का लक्ष्य नहीं रखते, लोगों को खुद पर विश्वास रखने का कारण बनते, उन्हें प्रेरक नेता यानी पॉजिटिव लीडर कहा जाता है।
दोस्तों, प्रेरणा में एक महान शक्ति होती है जो किसी के जीवन में नई ऊर्जा भर सकती है। कुछ लोगों में लोगों को प्रेरित करने की अद्भुत क्षमता होती है। वे प्रेरक वक्ता होते हैं जो किसी के जीवन में सकारात्मक तरीके से प्रभावित कर सकते हैं। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको यहाँ पे सूची वन का सूची टू से मिलान करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका pre operational, sensory motor, formal operation, concrete operation के बारे में दिया गया है। जैसा कि आपने पेडागॉजी में पढ़ा होगा शिक्षा शास्त्र में कि जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास, संज्ञानात्मक सिद्धांत में जीन पियाजे ने अपने संज्ञानात्मक सिद्धांत में विकास की चार अवस्थाएं बता बताई हैं, जिसमें से इन्होंने चार अवस्थाएं बताई हैं। सेंसोरी मोटर स्टेज, जिसे संवेदी पेशी अवस्था कहते हैं, जो जीरो से टू वर्ष होती है, तो यहाँ पे सेंसोरी मोटर अवस्था। और पूर्व दूसरा दिए हैं पूर्व संक्रियात्मक अवस्था प्री ऑपरेशनल स्टेज, जो दो से सात वर्ष होती है। तीसरा दिए हैं पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कॉन्क्रीट ऑपरेशन स्टेज, जो सात से ग्यारह वर्ष होती है। और चौथा दिए हैं औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, यानी कि अमूर्त चिंतन अवस्था, जिसे ग्यारह से पंद्रह वर्ष तक का होता है। तो इसमें आपको मिलाना है। तो इसमें सबसे पहला उन्होंने सिद्धांत, चार अवस्थाओं में पहला सिद्धांत है उनका सेंसोरी मोटर स्टेज। तो यहाँ पे sensory motor option number B जो है, सेंसोरी मोटर यानी संवेदी पेशी अवस्था इनका होता है जीरो से दो वर्ष, जीरो से दो वर्ष यानी कि जन्म से दो वर्ष, ठीक है। यानी कि यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी है सेंसोरी मोटर जन्म से दो वर्ष, तो टू का बी का वन हो जाएगा, ठीक है, बी का वन होगा। एंड बी का वन कहाँ दिया है ऑप्शन नंबर डी में। एंड दूसरा इन्होंने दिया है अवस्था पूर्व संक्रियात्मक अवस्था यानी प्री ऑपरेशनल स्टेज। तो जन्म से यानी जीरो से दो वर्ष सेंसोरी मोटर हो गया, और फिर दो से सात वर्ष आपका हो जाएगा प्री ऑपरेशनल स्टेज, यानी कि एक आर थ्री हो जाएगा। तो प्री ऑपरेशनल स्टेज कितना हो जाएगा, दो से सात वर्ष। एंड तीसरा इन्होंने दिया है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था यानी कॉन्क्रीट ऑपरेशन स्टेज। तो जीरो से सात दो वर्ष सेंसोरी मोटर और दो से सात वर्ष प्री ऑपरेशनल। एंड तीसरा उन्होंने दिया है कॉन्क्रीट ऑपरेशनल यानी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो ये आपका हो जाएगा जीरो से दो, दो से सात, सात से बारह, यानी सात से ग्यारह तक होता है, तो सात से बारह वर्ष आपका हो जाएगा। उसके बाद इन्होंने दिया है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था यानी फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज, ये आपका हो जाएगा ग्यारह बारह से पंद्रह वर्ष तक, यानी कि बारह वर्ष से ऊपर।
ठीक है, इस प्रकार आपका ये ऑप्शन नंबर फोर राइट हो जाएगा। यहाँ पे दिया हुआ है, इसको आप देख सकते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रबंधन से संबंधित नेतृत्व सिद्धांत है। तो प्रबंधन से संबंधित नेतृत्व सिद्धांत क्या है दोस्तों? तो प्रबंधन से संबंधित नेतृत्व सिद्धांत है, इसमें ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, विशेषता, व्यवहार और आकस्मिकता। विशेषता, व्यवहार एंड आकस्मिकता प्रबंधन से संबंधित नेतृत्व सिद्धांत है। यहाँ पे कुछ स्पष्टीकरण दिया हुआ है कि प्रबंधन से संबंधित नेतृत्व सिद्धांत कौन कौन से हैं। विशेषता, व्यवहार, आकस्मिकता। यानी नेतृत्व के बारे में कई स्पष्टीकरण, वर्गीकरण, सिद्धांत और परिभाषाएं समकालीन साहित्य में उपलब्ध हैं। इस प्रकार सक्रिय नेतृत्व के विभिन्न आयामों को वर्गीकृत और स्पष्ट करने के लिए पर्याप्त प्रयास किए गए हैं, जो नेतृत्व शैलियों और व्यवहारों के काफ़ी संगठनात्मक और सामाजिक अनुसंधान का निर्माण करते हैं। कई शोधकर्ताओं और चिकित्सकों ने एक आम सहमति विकसित की है कि नेतृत्व एक लचीली विकासात्मक प्रक्रिया है। बीसवीं शताब्दी के दौरान उभरे मुख्य नेतृत्व सिद्धांतों में ग्रेटमैन सिद्धांत, गुण सिद्धांत, प्रक्रिया नेतृत्व सिद्धांत, शैली और व्यवहार सिद्धांत सम्मिलित हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि शिक्षक शिक्षा का इंटर्नशिप कार्यक्रम क्या प्रदान करता है? तो शिक्षक शिक्षा का इंटर्नशिप कार्यक्रम पूर्ण स्कूली पर्यावरण प्रदान करता है। इंटर्नशिप कार्यक्रम शिक्षा के स्कूल में शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम में संचालित होता है। कार्यक्रम शिक्षा मंत्रालय में शिक्षक विशेषज्ञता विभाग द्वारा स्थापित इंटर्नशिप प्रक्रियाओं के अनुसार संचालित होती है। जो इसमें कार्यक्रम होता है वह शिक्षा विशेषता विभाग द्वारा मंत्रालय में स्थापित होता है। एंड नेक्स्ट है निष्पक्षता, अखंडता, जिम्मेदारी और सम्मान किसके चार प्रमुख गुण हैं दोस्तों? तो ये चार प्रमुख गुण किसके हैं? ये चार प्रमुख गुण हैं खेल नैतिकता के। खेल नैतिकता के। यहाँ नेतृत्व दिया रहता तो वो भी सही रहता। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे दिया है दोस्तों कि स्पोर्ट्समैन में लक्ष्य केवल जीतना नहीं बल्कि किसी के सर्वोत्तम प्रयास को देखते हुए सम्मान के साथ हासिल करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैनन क्या है कैरन ने नेतृत्व प्रक्रिया की अवधारणा तैयार करने के लिए दो बुनियादी तरीकों की पहचान की है। तो कैनन ने नेतृत्व प्रक्रिया की अवधारणा को तैयार करने के लिए कौन सा दो बुनियादी तरीके की पहचान की है? तो उन्होंने प्रभाव प्रणाली और ने शक्ति प्रणाली दो चीज़ों का पहचान किया है। प्रभाव प्रणाली एंड शक्ति प्रणाली, टू और थ्री, यानी ऑप्शन नंबर वन आपका राइट रहेगा। नेक्स्ट है, बल का प्रयोग किए बिना किसी समूह से वांछित कार्य करवाने की योग्यता को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं दोस्तों नेतृत्व। क्या कहते हैं? नेतृत्व। कि बल का प्रयोग किए बिना किसी समूह से वांछित कार्य करवाने की योग्यता को कहते हैं नेतृत्व। एंड दोस्तों यहाँ पे कुछ व्याख्या दिया गया है कि आलफोर्ड तथा विट्टी के अनुसार बल का प्रयोग किए बिना किसी समूह के वांछित काम करवाने की योग्यता ही नेतृत्व है। यह किसका परिभाषा है? अगर ऐसे पूछेगा तो यह परिभाषा है आलफोर्ड तथा विट्टी का। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल प्रदूषण का प्रमुख स्रोत क्या है? यहाँ पे दिया है वर्षा का पानी, तालाब का पानी, नहर का पानी, सीवर का पानी। तो यहाँ प्रमुख स्रोत पूछा है तो ये हो जाएगा यहाँ पे सीवर का पानी। कुछ ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। यह यूपी टीजीटी दो हज़ार नौ का क्वेश्चन है। यानी इसमें व्याख्या है कि जब जल प्रदूषण, जल तब स्वच्छ माना जाता है जब उसमें घुलित खनिज तत्वों के आयन एवं लवण आदि संतुलित मात्रा में पाए जाते हैं। जब जल में विषाक्त पदार्थ जैसे कारखानों के अवशिष्ट पदार्थ उत्पाद, रासायनिक पदार्थ, वाहित मल, सीवर का जल तथा कूड़ा करकट आदि गिरते हैं तो जल में उपस्थित पदार्थों का संतुलन नष्ट हो जाता है। इस प्रकार जल का दूषित होना जल प्रदूषण कहलाता है। एंड दोस्तों नेक्स्ट है कि अनुशासन, ईमानदारी, आकर्षक व्यक्तित्व किसके गुण हैं? सही आंसर आपने टिक कर दिया होगा, तो यह एक नेता के गुण हैं। किसके हैं? नेता की। एंड दोस्तों नेतृत्व के गुण में, यहाँ पे नेतृत्व के गुण में एक नेता दो प्रकार के गुण रखते हैं।
एक अनिवार्य गुण होता है, एक आंतरिक गुण नेता के पास। दोस्तों बस डेली बेसिस पे मेरे साथ जुड़े रहिए। इसी तरह क्वेश्चन आप डेली बेसिस पे लगाते रहेंगे तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता जाएगा और एग्जाम में आप क्वेश्चन देखते ही आंसर टिक कर देंगे। तो एक नेतृत्व के गुण में अनिवार्य गुण कौन होते हैं? दृढ़ संकल्प, साहस, दूरदर्शिता यानी कि दूर तक सोचने की क्षमता एंड बुद्धिमानी, निर्णयकर्ता, कल्पनाशील, कल्पना शक्ति, प्रबंध की क्षमता आदि। आंतरिक गुण में उदारता, अनुशासन, ईमानदारी, सत्यनिष्ठा, नैतिक साहस, व्यवहार कौशल, दया, परानुभूति आदि ये सभी गुण होते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मनोरंजन उपलब्ध कराने वाले अभिकरण कितने प्रकार के होते हैं? तो दोस्तों मनोरंजन उपलब्ध कराने वाले जो अभिकरण हैं वो चार प्रकार के होते हैं। यानी कि मनोरंजन का अर्थ है खोई हुई ऊर्जा को पुनः प्राप्त कर आनंद का अनुभव कर प्राप्त करना। मनोरंजन उपलब्ध कराने वाले अभिकरण हैं चार: शासकीय, स्वयंसेवी अभिकरण, निजी अभिकरण और व्यापारिक अभिकरण। शासकीय अभिकरण में N C C, N S S and स्वयंसेवी में Y M C A, Y W C A, निजी में नृत्य, क्लब, ऑर्केस्ट्रा, वाद विवाद एंड व्यापारिक में टी वी प्रदर्शन एंड प्रदर्शनियाँ आदि आते हैं। नेक्स्ट है बालक बालिकाओं में भिन्नता का आधार है। तो क्या है दोस्तों? लिंग भेद। बालक बालिकाओं में भिन्नता का क्या आधार है? लिंग भेद। ऊंचाई मोटाई विकास नहीं है, ये तो सब में होता है समान रूप से, ठीक है, बट भिन्नता का आधार है लिंग भेद। यानी कि दोस्तों शारीरिक शिक्षा की प्रक्रिया में विद्यार्थियों का वर्गीकरण अत्यंत आवश्यक है। शारीरिक शिक्षा में विविध प्रकार की क्रियाएं होती हैं जिसके लिए विभिन्न प्रकार की शारीरिक विशेषताओं की आवश्यकता होती है। बालक बालिकाओं में लिंग भेद, शरीर का गठन, मोटर क्षमता भिन्नता के आधार हैं। यहाँ पे बालक बालिकाओं में लिंग भेद के अलावा कौन कौन सा भिन्नता के आधार है, ध्यान से देखिए। लिंग भेद तो है ही, उसके अलावा शारीरिक गठन, मोटर क्षमता आदि। एंड नेक्स्ट है कि लोगों में किसी कार्य के प्रति उत्साह उत्पन्न करना व उन्हें प्रोत्साहित करना क्या कहलाता है? यह भी क्या कहलाता है? नेतृत्व। जैसे कि दोस्तों नेतृत्व जो है, नेतृत्व की शक्ति ही एकता की शक्ति है। लोगों में विश्वास और उत्साह बनाने की योग्यता ही नेतृत्व है कहलाती है। सफल नेता में दूरदृष्टि, प्रेरक तत्व, पहल करने की योग्यता, आत्मविश्वास तथा व्यक्तिगत ईमानदारी होनी चाहिए। एंड नेक्स्ट है दोस्तों, स्वास्थ्य शिक्षा को पूर्ण सफल बनाने में उसमें से किसे अति महत्वपूर्ण माना जाता है? तो दोस्तों स्वास्थ्य शिक्षा को पूर्ण महत्वपूर्ण सफल बनाने के लिए उसमें सबसे महत्वपूर्ण सक्षम नेतृत्व को समझा जाता है। एंड दोस्तों सुयोग्य नेतृत्व के बिना कोई भी कार्यक्रम सफल नहीं हो सकता। स्वास्थ्य शिक्षा के कार्यक्रम की सफलता के लिए यह अत्यंत आवश्यक है कि विद्यालय के प्रशासनिक अधिकारी उसे शिक्षा के कार्यक्रम का एक अंग बना लें। स्वास्थ्य शिक्षा का प्रबंध करना विद्यालय का एक उत्तरदायित्व है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेतृत्व एक आचरण संबंधी प्रक्रिया है जो किस पर फोकस करती है? तो दोस्तों जो नेतृत्व है, आचरण संबंधी प्रक्रिया है, यह फोकस किस पे करती है? यह फोकस करती है निर्धारित लक्ष्यों के प्रति व्यक्तियों और समूह को प्रेरित करने में, प्रभावित करने में। बिना लक्ष्य के कोई काम नहीं होता। नेतृत्व भी का भी एक लक्ष्य होता है। तो लोगों में विश्वास, उत्साह बनाने की योग्यता नेतृत्व यानी leadership कहलाती है। वांछित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए दूसरे के सहयोग के लिए लोगों को प्रेरित करने के कार्य को नेतृत्व कहते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेतृत्व के सिद्धांत को उसके प्रतिपादन के कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पे नेतृत्व का सिद्धांत है और उसके प्रतिपादक जो थे उसके अनुसार इसको व्यवस्थित करना है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा, यानी कि इसमें आपका तंत्रेबाम और स्मिट्स मॉडल्स पहले आया, उसके बाद फील्डर का संयोग कॉन्टीजेंसी मॉडल आया, उसके बाद जीवन चक्र सिद्धांत आया, उसके बाद लास्ट में बहुआयामी मॉडल आया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपदा प्रबंधन योजना के चार चरण क्या हैं? तो दोस्तों आपदा प्रबंधन योजना के चार चरण हैं।
शमन, तत्परता, प्रतिक्रिया और पुनः प्राप्ति। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतरंगता, व्यक्तियों का विलयन, आपसी पहचान और साझी भावना कौन से सामाजिक समूह के लक्षण हैं? तो दोस्तों अंतरंगता जहाँ पे हो, आपसी भावना हो, वो तो प्राथमिक समूह ही हो सकता है। आपने सही आंसर टिक कर दिया होगा, ये प्राथमिक समूह के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिविर में विद्यार्थी में कौन सी भावना जागृत की जाती है? तो जब शिविर आयोजित किया जाता है तो उसमें विद्यार्थी में leadership की भावना को जागृत किया जाता है। यानी कि दोस्तों शिविर का अपना निश्चित उद्देश्य होता है, जैसे मनोरंजन तथा शैक्षिक लाभों को बढ़ाना, नेतृत्व क्षमता का विकास कराना, नागरिक एवं सामाजिक गुणों का विकास, अनुभवों का आदान प्रदान। नेक्स्ट है, एक प्रभावी निर्णायक को करना चाहिए। एक प्रभावी निर्णायक को क्या करना चाहिए दोस्तों? शीघ्र निर्णय, निष्पक्षता, मानसिक सजगता, ये सभी गुण उसमें होना चाहिए, ये सभी चीज़ें उनको करना चाहिए। तो उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट हो जाएगा। एक अच्छे प्रशिक्षक के लिए मात्र उच्च योग्यता का होना ही आवश्यक नहीं है, उसमें निम्न गुण भी होना चाहिए, यानी खेल का ज्ञान होना चाहिए, खिलाड़ी की समझ होना चाहिए, संतुलित व्यक्तित्व होना चाहिए, खेल भावना होना चाहिए, कल्पनाशीलता होना चाहिए, अध्ययनशीलता होना चाहिए, नैतिकवादी होना चाहिए, मनोविज्ञानी होना चाहिए, निष्पक्षता होना चाहिए, शीघ्र निर्णय लेने वाला होना चाहिए, मानसिक सजगता होना चाहिए, निरीक्षण एवं विश्लेषण करने वाला होना चाहिए। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षक में गुण होने चाहिए। तो दोस्तों एक निपुण कुशलता होना चाहिए, जिस विषय का शिक्षक है सारे शिक्षक के बारे में निपुण होना चाहिए, एंड व्यक्तित्व उसका पर्सनालिटी अच्छा होना चाहिए और नेतृत्व के गुण अच्छा होना चाहिए। तो उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट होंगे। यानी कि दोस्तों एक शारीरिक शिक्षक के निम्नलिखित गुण होना चाहिए: निपुण कुशलता, सेवा की भावना, नीतिपरक चरित्र, आकर्षक व्यक्तित्व, सहयोगी नेतृत्व, रचनात्मक और कल्पनाशील, सक्रिय, विनम्र आदि, ये सभी गुण होने चाहिए। एंड नेक्स्ट है, यहाँ पे अभिकथन से रिलेटेड क्वेश्चन है कि लोग प्रायः खेल और अभ्यास में हिस्सा क्यों लेते हैं, इसकी पहचान करना संभव है। यह याद रखना है कि हर व्यक्ति के भाग लेने के उद्देश्य भिन्न भिन्न होते हैं तथा वे विशिष्ट हो सकते हैं।
ठीक है, तो ये बात तो सही है, हर व्यक्ति की भाग लेने के उद्देश्य भिन्न भिन्न होते हैं और विशिष्ट हो सकते हैं। एंड तर्क आर है कि किसी विशिष्ट खेल में भाग लेने के पीछे व्यक्तिगत एवं राजनैतिक अभिरुचियों की भी भागीदारी हो सकती है। तो नहीं दोस्तों, ये गलत है, राजनीतिक चीज़ इसमें नहीं आ सकती। तो ए सही है आर गलत है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, ए सही है परंतु आर गलत है। एंड नेक्स्ट है, वह नेता जो निर्णय लेने में सारी स्वतंत्रता की आज़ादी देते हैं एवं समूह गतिविधियों में भाग नहीं लेते, उनको क्या कहते हैं? तो दोस्तों आप सही आंसर टिक कर दिए होंगे, उसे प्रजातांत्रिक कहते हैं। प्रजातंत्र में क्या होता है कि निर्णय लेने में सारी स्वतंत्रता आज़ादी होती है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि शारीरिक शिक्षा में नेता का सर्वोच्च गुण आत्मविश्वास होता है। अगर व्यक्ति में आत्मविश्वास, सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं है तो वह किसी भी गतिविधि में, खेलों में सही रूप से प्रदर्शित नहीं कर सकता है। किसी भी क्षेत्र में प्रगति इस बात पर निर्भर करती है कि इसमें व्यावसायिक नेतृत्व की गुणवत्ता कितनी है। जब नेता अपने व्यवसाय को विकसित करता है तो वह प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से खुद को बढ़ावा दे रहा होता है। नेक्स्ट है, भागीदारी प्रकार के नेतृत्व में क्या होता है? भागीदारी प्रकार के नेतृत्व में अधीनस्थों से सुझाव मांगे जाते हैं, जो अधीनस्थ हैं और लोग हैं उससे सुझाव मांगे जाते हैं। यानी कि भागीदारी नेतृत्व एक प्रबंधकीय शैली है जो सभी कंपनी निर्णयों को कर्मचारियों से आमंत्रित करता है। स्टाफ को कंपनी के मुद्दों के बारे में उचित जानकारी दी जाती है और बहुमत से वोट कंपनी द्वारा किए जाने वाले कार्यों को निर्धारण किया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, शारीरिक शिक्षा के अध्यापक को अधिकतम दुष्प्रभावित करने वाला कारक है। तो शारीरिक शिक्षा के अध्यापक को अधिकतम दुष्प्रभावित करने वाला कार्यक्रम क्या है? पाठ्यक्रम की अनेक रूपता। क्या है? पाठ्यक्रम की अनेक रूपता यह है अध्यापक को अधिकतम दुष्प्रभावित करने वाला कारक है। रोजगार के अवसरों की तो कमी है ही दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, जूझ रहे हैं इस चीज से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकतंत्रीय नेता क्या है? तो एकतंत्रीय नेता का मतलब होता है कि अधीनस्थों को निर्देश देता है, उससे सुझाव नहीं मांगता, एक प्रकार का निरंकुश सत्ता होता है।
यानी कि यहाँ पे आपको व्याख्या दिया गया है कि निरंकुश या सत्तावादी नेताओं को अक्सर उन लोगों के रूप में वर्णित किया जाता है जिसके पास अंतिम अधिकार और शक्ति होती है। ये नेता अकेले अपने विचारों के आधार पर चुनाव करते हैं और अपने टीम की बात नहीं सुनते या दूसरों से इनपुट नहीं मांगते। एंड नेक्स्ट है दोस्तों, यहाँ पे आपको मिलान करना है। ये क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है किससे, इसका फुल फॉर्म क्या होगा, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी आपका राइट होगा। एंड यहाँ पे देखते हैं नेतृत्व जो है वो संबंधित है ऑप्शन नंबर थ्री से, एल एस एस से। एंड ऑप्शन नंबर टू व्यक्तित्व जो है वह वन से रिलेटेड है पी ओ एम एस से। तीसरा है समूह संशक्ति जो है फोर से रिलेटेड है जी ई क्यू से। चौथा उद्वेग जो है टू से रिलेटेड है एस सी ए टी से। तो यहाँ आप देख सकते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभिकथन से रिलेटेड है कि अभिकथन ए है कि नेतृत्व की स्वेच्छाचारी शैली सामान्यतः कार्योन्मुख और कठोर संरचनापूर्ण होती है। तो नेतृत्व की जो स्वेच्छाचारी शैली होती है ये कार्य कार्योन्मुख और कठोर संरचनावादी होती है, बात सही है। एंड are तर्क है कि नेतृत्व शैली खेल में तत्काल ही प्रभावशील निर्णय लेने के लिए उत्तरदायी है। तो दोस्तों ये ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है, बट are भी सही है। तो यहाँ पे ए और आर दोनों सही है, बट आर ए का सही व्याख्या नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेतृत्व प्रक्रिया की संकल्पना के निर्माण के कैरन ने दो मूलभूत प्रणालियों की पहचान की है। तो अभी इससे पहले यही क्वेश्चन आया था, कौन कौन सा, प्रभाव प्रणाली एंड शक्ति प्रणाली। वन और फोर आपका राइट होगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा के शिक्षक की प्रमुख भूमिका की पहचान किस रूप में की जाती है? तो एक अच्छे नेता के रूप में की जाती है। यानी कि शारीरिक शिक्षा के शिक्षक की भूमिका की पहचान एक अच्छे लीडर के रूप में, नेता के रूप में की जाती है। शारीरिक शिक्षा के अंदर एक नेतृत्व करने की क्षमता होती है जो वह सही तरीके से विद्यालयों, महाविद्यालयों, विश्वविद्यालय जिस स्थान पर होता है वह अपने नेतृत्व क्षमता के आधार पर अपना स्थान बना लेता है और इन संस्थाओं में पढ़ने वाले विद्यार्थियों को खेल के प्रति सही दिशा देने का कार्य करता है।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि नेतृत्व एक व्यवहारिक प्रक्रिया है जो केंद्रित रहती है किस पे दोस्तों? यह केंद्रित रहती है वैयक्तिक एवं समूह निर्धारित लक्ष्यों के लिए प्रभावित करने पर। ठीक है, यानी कि नेतृत्व एक व्यवहारिक प्रक्रिया है जो व्यक्ति को एवं समूह को निर्धारित लक्ष्यों के लिए प्रभावित करना नेता के गुण हैं जो प्रत्येक समूह के नेतृत्व की आवश्यकता होती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न नेतृत्व सिद्धांतों को कालक्रमानुसार क्रम में रखें। तो यहाँ पे आपको कालक्रमानुसार क्रम में रखना है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले क्या है, चौथा ऑप्शन टैननबाम और सिस्ट स्मिथ प्रारूप। उसके बाद पहला है फील्डर का आपातकालीन प्रारूप। उसके बाद दूसरा है जीवन चक्र सिद्धांत हर्षे और ब्लानकार्ड। एंड थ्री है बहुआयामी प्रारूप चलादुराय और कैरेन। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है सूची वन को टू के साथ मिलान करना है। तो यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन नंबर ए ही राइट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं सत्तावादी नेतृत्व शैली किसमें होता है, तो सत्तावादी नेतृत्व शैली जो है इसका थ्री हो जाएगा राइट। उपलब्धि अभिमुखी उपागम, खाली उसको उपलब्धि प्राप्त करना होता है। सत्तावादी वो जनता की बात नहीं सुनता है, लोगों की बात नहीं सुनता है, जो सुनता है अपना सुनता है। एंड लोकतांत्रिक नेतृत्व शैली का क्या हो जाएगा, प्रयोजन उपागम, प्रत्यायोजन उपागम। इसमें लोगों को निर्णय लेने की स्वतंत्रता होती है, उसका पूर्ण बात साझा किया जाता है, उसका भी तर्क लिया जाता है, तब निर्णय लिया जाता है। एंड तीसरा है व्यवहारिक नेतृत्व शैली, यह आपका हो जाएगा व्यवहारिक नेतृत्व शैली का वन हो जाएगा, इसके परिणाम का पुनः सशक्तिकरण होता है। चौथा है मानवीय नेतृत्व शैली, इसमें ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा। व्यक्ति और फोर का टू होगा, व्यक्ति और पर्यावरण के बीच संबंधों पर आधारित होता है मानवीय नेतृत्व शैली। इस प्रकार ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे राइट है। तो दोस्तों ये था नेतृत्व से रिलेटेड क्वेश्चंस, ये समाप्त होता है। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा कमेंट में बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए। इसी तरह डेली बेसिस पे आप प्रैक्टिस करते रहिए। एंड फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।